हमारे किसान भाइयों, आज हम राई सरसों में माहू के जो प्रकोप हो रहे हैं, उसके रोकथाम के लिए हम आपको देसी दवाइयों के बारे में इस चैनल के माध्यम से बताएँगे। इससे आप लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। इसमें कोई खर्चा नहीं है, इसका खर्चा ज़ीरो है। इसमें उपयोग की जाने वाली सभी सामग्रियाँ सब निःशुल्क हैं, देसी हैं, गाँव में ही पाई जाती हैं। इसके प्रयोग से काफ़ी बचत होगी। राई सरसों के प्रकोप में लगभग 40 परसेंट राई सरसों के उत्पादन में कमी आ रही है, जिसे आप लोग निःशुल्क में बचा सकते हैं और अच्छी कमाई होगी। तो इसका हम नुस्खा बताएँगे। पहले गाँव में पाया जाने वाला एक पेड़ है जो फल देता है। गाँव में इसे शंकर जी पर इस फल को चढ़ाते हैं। ये आप लोग पहचान लीजिए। इसको आचार्य चरक ने कनक नाम दिया है और सुश्रुत जी ने उन्मत्त नाम दिया है। वैज्ञानिकों ने इसे बीस वर्ग में रखा है। ये छोटे छोटे कीट नियंत्रण के लिए बहुत ही उपयोगी है। ये आपको गाँव में निःशुल्क में मिल जाएगा। इसको, इसकी पहचान आप लोग कर लीजिए। तो एक प्रकार का ये पेड़ आप लोग इकट्ठा कीजिए निःशुल्क में। दूसरा पौधा हम आपको बता रहे हैं, नीम। नीम भी गाँव के हर जगह पाई जाती है। ये आप पहचानिए, सबके घरों के आसपास रहती है। इसका ये नीम महोगनी परिवार का माना जाता है। ये इसकी कई औषधियाँ बनती हैं। तो इसकी आप लोग बराबर मात्रा लीजिए। इसके साथ ही एक पेड़ होता है, देसी, ये कनेर है, इसको भी आप पहचान लीजिए। ये इसका फल यहाँ देखिए, सबके घरों के आसपास पाया जाता है। इसको भी आप लोग निःशुल्क में पा जाएँगे, कोई इसमें पैसा नहीं लगेगा। तो ये कनेर का जो वैज्ञानिक नाम है नेटियम ओलियंडर है। ये तीन चार प्रजातियाँ इसकी पाई जाती हैं। जो भी प्रजाति आपके घरों के आसपास मिले उसे आप उस ले लें। इसके बाद इसमें एक इंग्रेडिएंट मिलाया जाएगा, बेशरम या इसको लता कहते हैं। ये कई वर्षों से अपने भारत देश में है। ये निःशुल्क मिलता है। इसका वैज्ञानिक नाम नीलगिरी गली है। ये भी फ्री में मिलता है।
इन सब की बराबर पत्तियाँ लेना है। इसके बाद एक होता है ये देसी आप लोगों के घर में बोई जाती है लहसुन, इसका वैज्ञानिक नाम है एलियम सैटिवम एल है। इस प्रकार इन पांचों को सौ सौ ग्राम की मात्रा में लेना है और जितनी मात्रा इसकी हो जाए उसका चार गुना पानी मिट्टी के बर्तन में इसको उबालिए। जब आधा रह जाए, इसका कलर आ जाएगा पानी में, तब इसको छान करके अलग कर लीजिए। और इसको करीब दो लीटर प्रति एकड़, एक एकड़ में 200 लीटर पानी में मिलाकर राई सरसों के शुरुआत में जब माहू का प्रकोप दिखने लगे तब इसका स्प्रे कीजिए। इससे पूरे राई सरसों में लगे हुए माहू का प्रकोप नियंत्रण में हो जाएगा। लेकिन किसी किसी में यदि नहीं हुआ तो उसमें केमिकल रासायनिक कीटनाशक का प्रयोग करना पड़ेगा, जैसे रोगर या डायमेथोएट दो एम एल प्रति लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करना चाहिए। यदि माहू बड़ी हो गई है तब, लेकिन शुरू में ये आयुर्वेदिक दवाई ही फ़ायदा कर जाएगी, रासायनिक का प्रयोग नहीं करना पड़ेगा। अब दूसरी विधि आप लोगों को हम दूसरे भाग में बताएंगे। शेष जय हिंद।